Hi friend, Das plumbing work में स्वागतम। आज मैं सिखाने वाला हूँ कैसे counter wash basin सेट किया जाता है और कैसे करने से ये वाला अच्छा होता है। दोस्तों, पहले तो इसको टेबल को होल करना होगा। तो होल करने के लिए हम लोगों के पास जो हाफ इंची टाइल्स फूटा करने का बीट मिलता है, उससे होल किए हैं हम लोग। अभी देखिए यहाँ पे नल लगेगा, ठीक है। और wash basin जो है उसका अभी हम लोग का waste cup, long waste cup है, उसको टेबल, टेबल तो ज़्यादा मोटाई है उसलिए ये लॉन्ग वेस्ट कप लगेगा उसमें। उस लॉन्ग वेस्ट कप को हम लोग अभी ग्लास पुटिंग से टाइट कर रहे हैं। इसको टाइट हो जाने के बाद टेबल में हम लोग बैठाएंगे, ठीक है। वेस्ट कप को अच्छा तरीके से पाना रेंच से टाइट कर देना है, ठीक है। टाइट हो जाने के बाद फिर टेबल में हम लोग बेसिन को बैठाएंगे। अभी हम लोग पाना रेंच से उसको टाइट कर रहे हैं। हम लोग का जो पाना रेंच है उसका साइज है बारह इंच का, ठीक है। अभी इसको कस के टाइट करना है। ज़्यादा कस के टाइट करेंगे तो वो चीना माटी का ये वाला जो बेसिन है वो टूट सकता है, ठीक है, वो ध्यान में रखिएगा। और टाइट हो जाने के बाद हम लोग इसको टेबल में बैठा देंगे। टाइट हम लोगों का हो गया है अभी, ठीक है। अभी हम लोग इसको टेबल में बैठाएंगे। देखिए टेबल में बैठने के बाद कैसा लगता है, ठीक है, अच्छा लग रहा है तो देखिए बढ़िया तरीके से हम लोग अभी बैठा दिया है बेसिन को। अभी नीचे से पिलर कॉक का जो नाट होता है उसको कस दे रहे हैं, ठीक है, कस के टाइट कर दे रहे हैं। अभी वेस्ट कप जो है उसका वेस्ट ड्रेन लाइन उसको भी हम लोग काटिंग करके वेस्ट पाइप जोड़ दिया है। देखिए अभी जोड़ने के बाद उसको पानी भी चला के दिखाएंगे कैसे पानी भी देता है, ठीक है। अभी हम लोगों का कंप्लीट हो गया है। देखिए अभी पानी चालू करके दिखाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करना, लाइक करना और शेयर करना और प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि सब्सक्राइब करने से जब भी हम मैं वीडियो छोड़ूंगा आपके पास पहले चला जाएगा। और मेरा चैनल नया है, मुझको थोड़ा सा सपोर्ट करना, ठीक है।